आप देख रहे हैं राश्व हिंदी रिज़र में हूँ आपके साथ वर्ष शर्मा सरकार असाय लोगों के हित में योजनाएं तो बनाती है लेकिन क्या वो धरातल पर सफल होती है क्या मजबूर लोगों को इन योजनाओं का कोई लाब मिलता है इन सारे सवालों के जवाब आपको हमारी ये रिपोर्ट देख कर मिल जवाएंगे दरसल जोदपुर में प्रुधान और अधिकारियों की मिली भगत से मन्रेगा योजना में बड़ा घूटाला सामने आए है चले पहले इस योजना को समझते हैं कि इसको लाने का मकसद क्या था और कैसे ये असाहे लोगों के हित में है मन्रेगा यानि महात्मा गांधी राष्ट्रे ग्रामीन रोजगार गारंटी अधिनियम ये एक सरकारी योजना है जिसके तहट ग्रामीन छेटर के असाहे लोगों को साल में न्यूतम सौब दिनों की रोजगार की गारंटी दी जाती है इसमें काम जुड़ा होता है सडके, नेरे, तलाब और कुए निर्मार से इस तरह बेरोजगार लोगों को रोजगार भी मिलता है और ग्रामीन छेतरों का विकास भी होता है लेकिन जेतारण के मुडावा गाउं में नरेगा सर्फ काग्जों में ही चल रही है आपको बता दे, पिछले तीन महीने से खुदाई, पिचिंग और सुरक्षा दिवार का काम वहाँ पर सिर्फ काग्जी तौर पर दिखाय जौरा है जहां पर असलियत में एक इंच भी खुदाई नहीं हुई है जिसके जानकारी ग्रामिनों को लगी तब मौके पर मीडिया कर्मियों को बुला कर पुरे मामले का खुलासा किया गया ग्रामिनों का आरोप है कि पिछले तीन महीने से यहां पर नरेगा में मस्टर रोल के जरिये सेकडो श्रुमिकों का नियोजन किया गया कागजी तोर पर काम दिखाए गया और असल में काम हुआ ही नहीं और इसी के चलते अभी तक 3 लाख से जादा का भुगतान भी उठा लिया गया है चरे सुनते इस पूरे मामने का खुलासा करते हुए ग्रामीनों ने क्या कुछ कहा जो केलास विमला डोली है वो पुषकर में रहते हैं उनका नामिया चलता है और जगदीश रेखा वो बंबई रहते हैं उनका नामिया चलता है और गोपी मुला राम बंबई रहता हूं का नाम यहां चलता इतना फर्जिवाड़ा चलता और यहां के लोगों को पता ही नहीं मुंदाओ गाहों है जो बिड़नाड़ो के लिए और गोड़ोड पंचाइत माव है और पिचल तीन मेना हूं नरेगा चल रही है बाई ओनली फोर कागदाम चलता और परस्तो रात को यहां पर जैसी भी चलता ही यानि कि कोई भी नहीं था और कानूनिकार यानि कि पेपरों म लेकिन कुछ नहीं आप देख लो आपके साब जैसा कि आपने सुना कि नरेगा श्रमिकों में कई ऐसे लोगों के नाम भी दर्श किये गए हैं जो मुंबई और अन्ने राज्यों में रहते हैं जिनके नाम पर भुगदान लिया जाता है स्तानी ग्रामिडों की माने तो बे काम स्वीक्रत कराया और पिछले तीर महीने से काग्जों में काम चलता रहा जिसकी ग्रामिडों को भनक लगी तब जाकर इस नरेगा में हो रहे मा गोटाले का खुलासा हुआ जिसके बाद स्तानिय सरपंच का पक्ष जवानने को लेकर जो सरपंच था उससे संपर्क भी सा भारा है वहीं संबंदेत अधिकारी नरेगा की कारेस तल पर किसी भी प्रकार का साइन बोर्ड नहीं लगाया जोता है जिससे कारेस्तल की जुआनकारी नहीं मिल पाती है जिससे नरेगा में पंच्वाय द्वारा आसानी से धानले की जो रही है अब सवाल ये उठता है कि क्या ऐसी योजनाई जो सरकार ऐसी योजनाई बनाती है वो ब्रस्टा चारियों के लिए लूट का खजाना बनकर रह गई है या वो लोगों के हित में भी काम कर रही है फिलाल के लिए इतना है आगे की तमाम खबरों के लिए बने रही है मेरे साथ और देखते रहे राश्ट्री हिंदी नियूज जेहिद